गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, एक बार फिर गुड स्टडी चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज हम पढ़ाने जा रहे हैं how to recognise correct word in English या फिर 45 word which confuse you. 45 word के बारे में बताने जा रहे हैं जो आप लोगों को कंफ्यूज करता है। इन सभी वर्ड का प्रोनाउंसिएशन करीब करीब सेम होता है, बट मीनिंग डिफरेंस होता है और इन सभी वर्ड का स्पेलिंग जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे अफेक्ट, अफेक्ट मीन्स होता है प्रभावित करना, A double F E C T. और इसी तरह से effect, E double F E C T, effect means प्रभाव। अफेक्ट मीन्स प्रभावित करना और इफेक्ट मीन्स प्रभाव करना। अफेक्ट का english में होता है इम्प्रेस, प्रभावित करना, और इफेक्ट का मतलब होता है impact. All together, A double L T O G E T H E R, all together means होता है साथ में, विथ ईच अदर, एक दूसरे के साथ मिलकर कोई काम करते हैं उसको बोलते हैं ऑल टुगेदर। इस तरह से all together, A L T O G E T H E R, all together means होता है पूर्णतया, इन टोटल, जिसका मीनिंग होता है। अब आगे देखते हैं assent, A double S E N T, assent means होता है आधिकारिक स्वीकृति या फिर सहमति, जिसको english में बोलते हैं एग्रीमेंट या फिर कंसेंट। इसी तरह से होता है accent, A double C E N T, accent. Accent का मतलब है particular way of pronouncing words, शब्दों को उच्चारण करने का तरीका को क्या बोलते हैं, एक्सेंट। और एसेंट होता है A double S C N T, इसका मतलब होता है आधिकारिक स्वीकृति। आगे देखते हैं एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मतलब होता है स्वीकार करना, A double C E P T. इसी तरह से accept, E X C P T, accept मतलब होता है को छोड़कर। एक्सपेक्ट मीन्स होता है अनुमान लगाना या फिर आशा करना, E X P E C T. आगे देखते हैं beach, B E A C H, beach means होता है समुद्र का किनारा, होता है breach, B R E S C H, breach, breach means होता है नियम तोड़ना या फिर उल्लंघन करना। फिर अलग होता है break, B R E A K, break means तोड़ना। ब्रीच मीन्स होता है नियम तोड़ना, बीच मतलब समुद्र किनारे या ब्रेक मीन्स तोड़ना। Beau, B E O U, beau means होता है प्रेमी या फिर मेल फ्रेंड को बोलते हैं या फिर बॉयफ्रेंड को बोलते हैं। बो मीन्स होता है झुकना, जिसको english में होता है curve. Borrow, B O double R O W, borrow means होता है उधार लेना या देना, लैंड मनी जिसको बोलते हैं। और burrow, B U double R O, burrow means होता है बिल, जैसे सांप का बिल या फिर रेत का bill, hole in the earth, जो रोडेंट एनिमल होते हैं जो बोरो में रहते हैं, ब्रो में रहते हैं। तो इसमें बोलते हैं क्या, बोरो, बोरो मीन्स उधार लेना, और इसको बिल को क्या बोलते हैं, ब्रो।
इस तरह से होता है बोल्ड। बोल्ड मीन्स होता है कि आत्मविश्वासी, निडर, कॉन्फिडेंट, नॉट अफ्रेड, इतना विश्वास कि किसी से डरे नहीं, जिसको बोलते हैं बोल्ड। एक होता है bald, B A L D, bald means होता है गंजा, नो हेयर ऑन हेड, जिसके सर में बाल नहीं होते उसको बोलते हैं बॉल्ड, लेकिन स्पेलिंग होता है क्या, बी ए एल डी, और एक होता है B O L D. Bail, B A I L, bail means होता है जमानत, कोर्ट से किसी को जमानत मिलता है उसे बोलते हैं bail. She was released on bail rupees two thousand, मतलब दो हज़ार रुपया लेकर उसे जमानत मिला, बेल मीन्स जमानत। और एक होता है bale, B A L E, bale means होता है गठर। गठर मतलब होता है क्या, ये बेल ऑफ क्लॉथ, मतलब कपड़े का गठर, जिसमें बहुत सारा छोटा छोटा कपड़ा रखा हुआ है और उसको हम यदि बांध के रखते हैं उसको बोलते हैं क्या, बेल ऑफ क्लॉथ, या फिर बेल ऑफ पेपर, पेपर का गठर को भी बेल ऑफ पेपर बोलते हैं। इस तरह से बेल और बेल में देख लिए डिफरेंस। इसके बाद breath, B R E A T H, breath means होता है सांस लेना, लेकिन breathe, B R E A T H E, last में ई लगता है उसको बोलते हैं ब्रीथ, और इसका मतलब सांस लेना होता है। ब्रेथ मीन्स होता है सांस और ब्रीथ मतलब सांस लेना होता है। इस तरह से आगे देखते हैं caste, C A S T, caste means होता है जाति और C S T cast means होता है वोट देना। Council, C O U N C I L, council में होता है कि परिषद या फिर असेंबली जिसको बोलते हैं। Same council, C O U N S E L, इसमें आई रहा इसमें ई लगा। काउंसिल मीन्स होता है एडवाइस, सलाह देना या फिर परामर्श देना। एक होता है cancel, C A N C L, cancel means होता है रद्द करना। आगे देखते हैं curse, C O A R S E, curse मतलब होता है रफ, खुरदुरा जिसको बोलते हैं। एक होता है course, C O U R C, course means मतलब सिलेबस, कार्य प्रणाली। एक होता है compliment, C O M P L E M E N T, compliment means होता है टू कंप्लीट यानी पूरक या फिर अनुकूल, कंप्लीमेंट। आगे होता है compliment, C O M P L I M E N T, इसमें ई था इसमें आई रहा, कंप्लीमेंट, इसमें होता है एडमायरेशन फ्रेज, तारीफ करना या फिर प्रशंसा करना। आगे देखते हैं आईलेट मीन्स होता है सुराख या फिर छेद, a small hole in shoe for lace, lace को हम बांधने के लिए जो स्मॉल हॉल रहता है शू में उसको बोलते हैं आईलेट। इस तरह से is late, क्या है? Islet, I S L E T, islet means होता है क्या? इजलैंड होता है। स्मॉल इजलैंड यानी द्वीप को बोलते हैं, छोटे सा द्वीप को बोला जाता है जो समुद्र से घिरा हुआ, वो क्या बोलते हैं? द्वीप बोलते हैं, उसी को बोलते हैं इजलेट में छोटा सा द्वीप। इस तरह से दें एलिजिबल, एलिजिबल में होता है योग्य, एलिजिबल में क्या होता है? योग्य। और एक होता है इलिजिबल, आई से शुरू होता है, जो, जो दिखाई नहीं देता हो, अस्पष्ट या फिर अपठनीय, जो साफ साफ नहीं दिखाई देता उसे क्या बोलते हैं? एलिजिबल, एलिजिबल। और वो है एलिजिबल जिसका मतलब होता है योग्य। ये होता है feign, F A I N, feign मतलब टू बी ग्लेड, खुशी से या फिर प्रशंसा से। इसको होता है, और एक होता है F A I N, feign, to pretend, दिखावा करना। एक फैन का मतलब होता है खुशी से और दूसरा फैन का मतलब होता है दिखावा करना। लेकिन ये जो नीचे वाला फैन है उसमें जी घुसा है और इसमें एफ ए आई एन सिर्फ है। आगे देखते हैं F A N fan means होता है एडमायरर, प्रशंसक को फैन बोलते हैं, फैन। और F A N fan means होता है पंखा। L A double T later means होता है क्या? बाद वाला। और एल ए टी या लेटर मीन्स होता है बाद में। और L E double T या लेटर मीन्स होता है चिट्ठी। Lightening, L I G H T N I N G, lightening means होता है क्या? कम करना या फिर हल्का करना। और एक होता है lighting, L I G H T N I N G, lighting means बिजली कड़कना या फिर बिजली गिरना। इस तरह से लाइटनिंग और लाइटिंग में फ़र्क क्या है? इसमें लाइटनिंग में बीच में ई है और इसका हम नीचे जो है लाइटिंग उसमें ई नहीं है। तो इस तरह से स्पेलिंग को देखकर ही एग्जाम में कोई भी चीज़ समझें, अदरवाइज आप कंफ्यूज हो सकते हैं। इसलिए इन सभी वर्ड का मैं डिस्कस किया। Thanks for watching good study. और यदि वीडियो पसंद लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें।